टाटा स्टील यूके, आशीष, बहुत बड़ी परेशानी रही इनके, कई सालों से बहुत बड़ी परेशानी रही। इंडिया ऑपरेशन जब भी अच्छे रहे, यूरोप भी जब ठीक हो गया, यूके इन्हें बहुत परेशान कर रहा था। अब बताइए फाइनली ये क्या अपडेट हुआ है, क्या इससे यूके की परेशानियां खत्म हो जाएंगी इनके लिए?
बिल्कुल दीपांशु, अगले तीन साल में परेशानियां काफ़ी हद तक खत्म हो जाएंगी। अब जहां तक कैश बर्न हो रहा है, आगे जाके कैश भी कमाना शुरू कर देंगे। दरअसल पूरी डील में आपको समझाता हूँ, काफ़ी सालों से चल रहा था। यूके सरकार से सहायता मांग रहे थे कि इन्हें जो केपेक्स करना है, क्योंकि काफ़ी सारे जो प्लांट्स हैं, ब्लास्ट फर्नेसेस हैं, अपनी लाइफ के एंड पर आ गए हैं, तो इन्हें रिप्लेस करना होगा। और ये ट्रेडिशनल ब्लास्ट फर्नेस हैं, अब इन्हें रिप्लेस किया जाएगा इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस के साथ। तो इसमें देखिए भारी भरकम करीब 125 करोड़ पाउंड के आसपास का जो है निवेश लगेगा। इस 125 करोड़ पाउंड में से करीब 50 करोड़ पाउंड जो है, यानी 40 परसेंट जो कॉस्ट है वो यूके सरकार यहाँ पर देगी। और इस इलेक्ट्रिक फर्नेस जो अपग्रेड होगा अगले तीन साल में, इसकी क्षमता होगी तीन मिलियन टन के आसपास, जो कि अभी मौजूद है, तीन तीन साढ़े तीन के आसपास ये कर सकते हैं। इतनी क्षमता यहाँ पर देखने को मिलेगी। दरअसल अगर आप देखें तो एक बड़ी दिक्कत ये भी थी कि अभी जो ट्रेडिशनल ब्लास्ट फर्नेस है, यहाँ से कार्बन एमिशन काफ़ी ज़्यादा था, करीब सात करोड़ पाउंड के आसपास का जो है सालाना खर्च केवल कार्बन एमिशन के चलते हो रहा था, जो कि काफ़ी सब्सटैंशियल है। यूके को भी देखें अगर अपने क्लाइमेट कंट्रोल के टारगेट्स को पूरा करना है, क्योंकि सिर्फ इसी प्लांट से अगर आप देखें तो पूरे यूके में होने वाले एमिशन का डेढ़ परसेंट का हिस्सा करीब यहाँ पर आता है। अब जैसे कि आपने बताया कि एक बड़ा टर्न अराउंड यहाँ पर देखने को मिल सकता है, जब ये इलेक्ट्रिक की ओर बढ़ेंगे तो इनकी ऑपरेशनल एफिशिएंसी में भी काफ़ी बड़ी इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। और मैनेजमेंट की गाइडेंस है कि डेढ़ सौ से 170 पाउंड प्रति टन के आसपास की जो है लागत खर्च में, कॉस्ट में आपको बचत देखने को मिल सकती है। टाइमलाइन आपको बता देता हूँ, टाइमलाइन मान रहे कि करीब 35 से 60 दिन लगेंगे, जहां पर ये सरकार है, ट्रेड यूनियंस हैं, कर्मचारी हैं, अन्य सलाहकार हैं, इनसे बात करेंगे और इस जब अप्रूवल सबकी तरफ से मिल जाएगा, सारे रेगुलेटरी अप्रूवल इन्हें मिल जाएंगे, इसके बाद तीन साल का टाइम लगेगा प्लांट को पूरी तरीके से कमीशन होने में। अब डील में क्या क्या पॉजिटिव है ये तो बता देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि डेढ़ सौ से 170 पाउंड प्रति टन के आसपास की जो है बचत होगी, इसका यहाँ पर फायदा देखने को मिलेगा। और साथ में अगर आप देखें तो जो ट्रांजिशन है इनका, एक ट्रेडिशनल ब्लास्ट फर्नेस से इलेक्ट्रिक फर्नेस की ओर से, यहाँ पर अगर आप देखें तो लेबर कॉस्ट में भी काफ़ी गिरावट यहाँ पर देखने को मिल सकती है। आठ हज़ार के आसपास की जो एम्प्लॉय स्ट्रेंथ अभी फिलहाल है, मान रहे कि ट्रांजिशन कंप्लीट होने के बाद सिर्फ पाँच हज़ार एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पर एक फ़ायदा कंपनी को देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर आप देखें तो स्टील स्क्रैप का भी इस्तेमाल कर पाएंगे और ओवरऑल जो पॉलिसी सपोर्ट सरकार दे रही है इसका फ़ायदा देखने को मिलेगा। मैनेजमेंट ये भी कह रहा है कि रशिया और यूक्रेन की जो वॉर हुई है उसके बाद से लगातार आप देखें जो एनर्जी प्राइसेस हैं वो पीक हो चुके हैं, गिरावट आ गई है, तो इसका भी ऑपरेशनल बेनिफिट यहाँ पर देखने को मिलेगा। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो इस पर रिएक्शन आपको देखना होगा। मिसाल के तौर पर जैसे कि बैलेंस शीट रिस्ट्रक्चरिंग होगी तो इसमें अगर आप देखें तो इम्पेयरमेंट खर्च देखने को मिल सकता है। एक कुछ उम्मीद बाजार ये भी लगाकर चल रहा था कि सीधे तौर पर अगर आप देखें तो ऑपरेशनल सपोर्ट भी यूके सरकार देगी, जो कि नहीं मिला है। पॉलिसी सपोर्ट मिल सकता है आगे जाकर, लेकिन सीधे तौर पर ऑपरेशनल सपोर्ट कुछ भी नहीं मिला है।
आ, इसका एक इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। हालांकि स्टॉक अगर आप देखें तो पिछले एक महीने में काफ़ी ज़्यादा रिएक्ट कर चुका है, चौदह परसेंट के आसपास तेजी आ गई है। शायद इसके लिए अगर आप देखें तो स्टॉक आज फ्लैट है,
हम्म, तो ऑलरेडी खबर पचा चुका है बाजार, बट वैसे आप कह रहे हैं कि बढ़िया खबर है इनके लिए और यूके के लॉसेस खत्म हो जाएंगे अब।
डिस्काउंटेड है काफ़ी हद तक, काफ़ी हद तक खत्म हो जाएंगे। इनफैक्ट जो टर्न अराउंड आप देखिए डेढ़ सौ से सत्तर पाउंड प्रति टन के आसपास की जो लागत खर्च में बचत होगी तो कामकाजी प्रदर्शन काफ़ी इंप्रूव होगा।